Hello students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा एमएससी का मैथ चल रहा है partially differential equation and mechanics. हमने इसमें पार्शियली डिफरेंशियल इक्वेशन को पार्ट को कंप्लीट कर लिया था बेटा। अभी जो मैकेनिक्स पार्ट चल रहा है उसको हम कवर कर रहे हैं, उसके ऊपर आज हमारा लेक्चर नंबर इलेवन है बेटा। इससे पहले के लेक्चर चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, नीचे जाके ले सकते हो। एमएससी के बहुत सारे मैथ में कंप्लीट करा चुका हूँ, उनका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और नोट्स का पीडीएफ चाहिए आपको तो नीचे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ, वहाँ पे ज्वाइन हो जाइए और वहाँ पे आपकी प्रॉब्लम भी सोल्व किया जाता है, तो वहाँ पे आप जाके ले सकते हो। अब पार्शियली डिफरेंशियल इक्वेशन पढ़ाया, उसके बाद मैंने कैलकुलस Of Variation भी इसी में पार्शियली डिफरेंशियल इक्वेशन में पढ़ाया। अभी इसमें थर्ड टॉपिक चल रहा है मैकेनिक्स बेटा। तो ये काफ़ी लंबा मैथ हो गया हमारा। आज इसके ऊपर लेक्चर नंबर इलेवन है। आज क्या सीखेंगे, आज का टॉपिक क्या है, बहुत ही मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या है, second form of Hamilton principle. अब आपका क्वेश्चन होगा कि सर हिलमिल्टन प्रिंसिपल क्या होता है बेटा। बेटा पिछले ही लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था हिलमिल्टन प्रिंसिपल। आज इसमें क्या पढ़ाएंगे, उसकी सेकंड फॉर्म के ऊपर बात करेंगे। तो पहले फर्स्ट फॉर्म में हमने क्या बात किया था थोड़ा वो बता देता हूं मैं। ये हमारा ग्राफ था बेटा, ठीक है। यहाँ क्या था, क्यू वन था, यहाँ क्यू टू था और यहाँ टी था, ठीक है। सेम हमारे दो पॉइंट थे, एम नोट और एम वन, जो कि स्ट्रेट लाइन में जोड़ रहे थे, और ये इसके सर्कुलर पाथ में जोड़ने के रास्ते। स्ट्रेट लाइन में जोड़ने का ओनली एक यही रास्ता था, बाकी सर्कुलर में जाने के ये ये रास्ते थे हमारे दो, ठीक है। ये एम नोट और एम वन हमारा पॉइंट था। तो इसमें क्या था बेटा, हिलमिल्टन फर्स्ट प्रिंसिपल में, सेकंड पे बाद में डिस्कस करेंगे, दोनों में डिफरेंस समझ में आना मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इसलिए मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो क्या था, यहाँ डायमेंशन कितनी थी बेटा, क्यू वन एन डायमेंशन का हो गया और टी हमारा कितने का होता है one. Q one Q two Q three कितना भी जाए हमारा एन ही काउंट होगा। तो टोटल कितनी डायमेंशन थी, एन प्लस वन डायमेंशनल। कितना था, एन प्लस वन डायमेंशनल था हमारा। बट इन सेकेंड फॉर्म में, सेकेंड फॉर्म में क्या है बेटा, ये एक्सिस हमारी क्यू आई की है, ये हमारी पी आई की है, किसकी है, पी आई की, और ये किसकी है, टी की। तो एन तो इसकी हो गई, पी आई नया आ गया तो एन इसकी हो गई और टी का हो गया वन। तो यहाँ कितनी हो गई, two n plus one dimensional. कितना हुआ, सबसे पहला डिफरेंस पता चल गया कितना है, डायमेंशनल का सबसे बड़ा डिफरेंस है डायमेंशनल। तो ये हो गया सेकंड फॉर्म क्या टू एन डायमेंशनल होता है यहाँ पे हमारा। इसमें क्या था, एन प्लस वन डायमेंशनल था। आगे की बात करते हैं, जो बी नोट है इसके कोऑर्डिनेट क्या है बेटा हमारा, Q I naught, P I naught, T naught. और बी वन के कोऑर्डिनेट क्या है, Q I dash, P I dash और टी वन। ये हमारे बी नो बी वन के कोऑर्डिनेट है, ये हमारे बी नोट के कोऑर्डिनेट है स्ट्रेट लाइन पाथ में।
ठीक है, अब स्ट्रेट लाइन जाने का एक ही रास्ता, सर्कुलर में जाने के मैंने दो रास्ते और भी दिखा रखे हैं, लेकिन स्ट्रेट में जाने का एक ही हमारा रास्ता है। अब इसके इस टॉपिक के ऊपर चलते हैं कि बोलना क्या चाह रहा है, क्या हमें प्रूव करना है। ठीक है बेटा, in second form of Hamilton principle we consider the two n plus one dimensional, जो कि मैंने बताया two n plus one dimensional कैसे हुआ हमारा, extended space in a face of n plus one dimensional extended coordinate space. अब देखो ये क्या बोल रहा है कि पहले हमारा जो हैमिल्टन था उसमें n प्लस वन डायमेंशन था, लेकिन इसमें हमने एक्सटेंड करके कितना कर दिया, two n plus one dimensional कर दिया। In which quantity Q I and P I, हमें बताया था क्यू आई और पी आई हमारा n plus n, n plus n हो गया, टू एन हो गया, and T the coordinate of the point. एक तीसरा हमने क्या ले लिया था, टी ले लिया था यहाँ पे, तो टोटल कितना हो गया टू एन प्लस वन, और ये एन प्लस वन किसका था बेटा, पिछले वाले का था, इसलिए बोला कि एन प्लस वन को हमने एक्सटेंड करके टू एन प्लस वन में कर दिया, और कोऑर्डिनेट क्या क्या लिया, क्यू आई लिया, पी आई लिया और टी लिया यहाँ पे। ठीक है, in this space we coordinate a straight line path passing through the two points. जो टू पॉइंट्स है जो मैंने बताया बी नोट के पॉइंट और बी वन के पॉइंट्स, तो बताए उनसे क्या है, एक स्ट्रेट लाइन पास हो रही है बेटा, जो कि मैंने बताया उसके कोऑर्डिनेट क्या है, ये दोनों कोऑर्डिनेट मैंने यहाँ पे ऑलरेडी आपको लिख के बता दिया था। तो ये था बेटा थ्योरेटिकल पार्ट इसका। आपको एग्जाम में ओनली ये डायग्राम जो मैंने पहले इनिशियल बना के दिखा रखा था यही बना के दिखाना है आपको, ये इतना ही बस मैं साफ करके दिखा देता हूँ आपको। बाकी नोट्स में मैंने सब कुछ डिटेल से दिया हुआ है, आप जाके ले सकते हैं नोट्स, मात्र हंड्रेड रुपीज़ में नीचे टेलीग्राम चैनल पे आपको नोट्स मिल जाएंगे। ठीक है बेटा, ये डायग्राम ओनली ऊपर वाला आपको बनाना, नीचे वाला कुछ भी आपको नहीं बनाना है, ये ऊपर वाला डायग्राम बनाना ओनली, बस ये इतना ये बनाना आपको, ठीक है एग्जाम में। तो ये था थ्योरेटिकल पार्ट। अब इसके डेरिवेशनल पार्ट पे चलते हैं बेटा। डेरिवेशनल पार्ट बहुत ही अच्छा पार्ट और बहुत ही ईजी है। अब देखो अदर पॉसिबल कर्व क्या बोल रहा है, other possible curve connecting these point are circular path. भाई मैं पहले ही बताया था, एक ये, ये तो क्या है स्ट्रेट लाइन के लिए तो एक ओनली यही पाथ है, बाकी क्या है ये जा रहे हैं ऐसे जा रहे हैं, तो ये कौन सा पाथ हो गया बेटा, सर्कुलर पाथ। बाकी किस में कनेक्ट हो रहे हैं बेटा, these point किस में, सर्कुलर पाथ में कनेक्ट हो रहे हैं। अब देखो then the function Q I T P I T which satisfy the straight line path and satisfy Hamiltonian equations. जो क्यू आई है और जो पी आई है वो क्या है, स्ट्रेट लाइन पाथ को सेटिस्फाई कर रहा है। तो हमारी Hamiltonian Equation क्या होगी बेटा, क्या होगी, Q I dot is equal to लिख सकते हैं D Q upon D T is equal to curly H upon curly P I, and P I का dot is equal to D P I upon D T is equal to minus curly H upon curly Q I. अब बेटा ये कहाँ से आ गया, जिसने मेरे लेक्चर लिए होंगे उसको तो समझ में आ चुका होगा कि मैंने इक्वेशन कहाँ से लिखी। बेटा पिछले ही लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था एक्शन, Hamilton principle, general form of Hamilton principle, ये मैंने सारे आपको पढ़ाए थे, ये इक्वेशंस वहीं से आई है। पी आई हमारा जर्नल मोमेंटम होता था, किसी को याद हो तो जर्नल मोमेंटम मैंने पढ़ाया था, किसी को याद हो तो ये इक्वेशंस, ये इक्वेशन बेटा वहीं से हमारी आई है, मैं पीछे करवा चुका हूँ, ठीक है। अब आगे देखो, we introduce a function of four n plus one independent variables. अब क्या ले रहा है, फोर एन प्लस वन ले रहा है। इसके लिए क्या ले लिया बेटा, टी के लिए हमारा वन था, क्यू के लिए एन था, पी आई के लिए वन था। अब क्या हुआ, डॉट के लिए ले लिया तो एन इसके लिए हो गया, पी आई डॉट ले लिया एन, तो कितना हो गया बेटा four n plus one dimensional. L star क्या ले लिया, T Q I P I Q I का डॉट पी आई का डॉट, आई की वैल्यू वन से लेकर डिफाइन एज द रिलेशंस। इसने क्या बोला, सिंपल सी बात थी। सबसे पहले थोड़ा सा हम यहाँ को डिटेल में जानेंगे क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पे ये। सबसे पहले बोल रहा था कि हमारा सिंपल सा हमें दो पॉइंट लिया जो स्ट्रेट लाइन पाथ में है, तो जब दोनों क्यू आई और पी आई सेटिस्फाई कर रहा है तो हमारी Hamilton इक्वेशंस को सेटिस्फाई करेगा और जनरल मोमेंटम को करेगा। फिर इतना हो गया हमारा। अब ये बोल रहा है कि हमें इंट्रोड्यूस करेगा एक मतलब नया लेट कर लिया हमने एल जो कि हमारा फोर एन प्लस वन में है, डिफाइन बाय द रिलेशंस. अब L star is equal to summation I की वैल्यू वन से लेके N P I Q I का dot minus H T Q I P I. अब बहुत से लोगों को तो ये देखते ही समझ में आ गया होगा ये कहाँ से आया बेटा, मैंने डोंकिंग थ्योरम पढ़ाई थी आपको, डोंकिंग थ्योरम में इसका यूज किया था, याद करो ये एल की इक्वेशंस, तो वही इक्वेशन मैंने यहाँ पे डोंकिंग थ्योरम से लेके लिख दिया है। क्या लिया, L star is equal to summation I की वैल्यू वन से लेके N P I Q I का डॉट माइनस एच, एच किसका फंक्शन है, टी का, क्यू का और पी आई का, याद रखना। अब डिफ्रेंशिएट कर दिया बेटा इसको, डिफ्रेंशिएट क्या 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 वैल्यू निकाली ये ध्यान रखना। सबसे पहले इसने निकाला एल का डिफ्रेंशिएशन किया क्यू आई के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ क्यू आई है नहीं है, जीरो हो गया। यहाँ क्यू आई है तो क्या हो जाएगा, माइनस का साइन बाहर है, कर ली एच अपॉन कर ली क्यू आई। बेटा यहाँ पे इस पहला डिफ्रेंशिएशन कंप्लीट। फिर इसने क्या कर ली एल स्टार का क्यू आई डॉट की रिस्पेक्ट में, इसका क्यू आई डॉट की रिस्पेक्ट में, तो क्या आएगा देखते हैं, डॉट है इसमें है डॉट, बिल्कुल डॉट है, तो डॉट का तो इसका तो क्या हो जाएगा बेटा वन, तो यहाँ क्या बच जाएगा पी आई, पी आई लिख दो। बाकी यहाँ पे डॉट है कहीं क्यू आई डॉट नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा बेटा जीरो। चलो इसको सफ कर देते हैं, आगे दोबारा आगे अगले वाला और क्या निकाला इसने, ये भी निकाल दिया बेटा। अब पी आई के रेस्पेक्ट में किया बेटा, पी आई के रेस्पेक्ट में किया तो यहाँ भी पी आई है, तो ये तो वन हो गया, तो यहाँ क्या बच गया, क्यू आई बच गया, माइनस का साइन, यहाँ भी क्यू आई है, सॉरी पी आई है, तो यहाँ पी आई है, तो क्या हो जाएगा curly H upon curly P I में, खत्म। इसका भी आ गया, ये भी रफ कर देते हैं। अगला डिफ्रेंशिएशन क्या निकाला वो निकालते हैं, curly L star upon curly P I dot, P I dot इसमें नहीं है जीरो हो गया, इसमें भी नहीं है जीरो हो गया, तो इसकी वैल्यू क्या हो गई बेटा जीरो। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट वैल्यू थी जो इसने फाइंड कर लिया इस इक्वेशन से। ये इक्वेशन कहाँ से आई, डोंकिंग थ्योरम में मैंने आपको पढ़ाई थी।
ठीक है बेटा, हर चीज़ बताते हुए चलूंगा, ऐसा नहीं है कि आपको नहीं बताऊंगा, हर चीज़ आपको एक एक चीज़ समझाते हुए चलूंगा, बस मेरे लेक्चर्स एक दूसरे से कनेक्टेड रहते हैं, ये बात है। अब बेटा कंसिडर कर लेते हैं ये सारी चीज़ें, तो आगे क्वेश्चन नंबर थ्री आ गया। अब हमने कंसिडर कर लिया, यहाँ पे क्या कंसिडर किया, ये लैग्रेंज इक्वेशन कंसिडर कर लिया, Lagrange equation of second kind. पढ़ा हो तो आपने सेकंड या थर्ड लेक्चर में मैंने आपको पढ़ाया था Lagrange equation of second kind, ये वही इक्वेशन है, बस यहाँ पे स्टार लगा दिया बस, क्योंकि हम स्टार में लेके चल रहे थे। अब यहाँ पे ये इक्वेशन लिख दिया, कहाँ से आ गई, Lagrange equation of second kind से ये इक्वेशन हमारी आ गई है, तो लिख दिया। तो उसके बाद इसकी वैल्यू देखो, अभी निकाली ना आपने, curly L star upon curly Q I dot, देखो कहाँ निकाली, यहाँ निकाली। तो इसकी जगह मैं क्या पुट कर दूँ, पी आई, तो क्या जगह D by D T P I, ये हो गया माइनस का sign, curly L upon curly Q I, curly L upon curly Q I की वैल्यू क्या है, माइनस का curly H upon curly Q I. बताओ तो माइनस माइनस क्या हो गया बेटा, प्लस का साइन लगा दो उसकी दोनों की जगह में। अब आपने पढ़ा था curly P I upon sorry D P I upon D T की वैल्यू, देखो यहाँ पढ़ा था ना D P I upon D T की value minus curly H upon curly Q I, तो इसकी जगह क्या लिख सकता हूँ मैं, माइनस का curly H upon curly Q I. तो दोनों देखो अपोजिट साइन में है तो कैंसिल हो गया, इसकी वैल्यू किसके इक्वल आ गई बेटा, जीरो के इक्वल आ गई। अब ये हमने क्यू आई में निकाला बेटा, ठीक है। अभी एक बार पी आई में और निकाल के देख लेते हैं, तो ये तो जीरो के इक्वल आ गया। जब हम पी आई में निकालेंगे तो सेम, जब हम पी आई की रेस्पेक्ट में करेंगे तो इसकी वैल्यू क्या है बेटा, जीरो है बेटा, अभी निकाला ना थोड़ी देर पहले इक्वेशन नंबर थ्री से, ये रहा जीरो वैल्यू आ गई। अब curly L star upon curly P I निकालो, curly L star upon curly P I, ये वैल्यू आई थी, हमने निकाली इक्वेशन थ्री में, हमने यहाँ पे ये वैल्यू पुट कर दिया, ठीक है। अब क्यू आई डॉट की वैल्यू क्या थी बेटा, अरे यहाँ पढ़ाया ना Q I dot equation number one में, curly H upon curly P I, curly H upon curly P I, और ये अपोजिट साइन है, कैंसिल हो गया। ये इक्वेशन भी क्या आ गई, जीरो आ गई। तो लैग्रेंज इक्वेशन को क्या है, दोनों को क्या है, सेटिस्फाई कर रही है कि भाई equation four and five L star satisfy Lagrange equation corresponding to Q I and P I, since the straight line path is characterized by the equation four and five the Lagrangian type. समझ में आ गया कि हमारे लैग्रेंज जो लैग्रेंजियन इक्वेशन है दोनों इक्वल टू जीरो आ रही है, तो हमारा जो स्ट्रेट लाइन पाथ है वो सेटिस्फाई हो रहा है। Then the straight line path in extended space stand out among the circular path by the fact for it the integral is. तो इसने एल स्टार कंसिडर किया था बेटा, जो एल स्टार इसने लिया था ना फोर एन प्लस वन में लिया था इसने, वो यहाँ पे मैंने लिख लिया हैज ए स्टेशनरी वैल्यू। बेटा इसने आगे क्या करेंगे, लिमिट ले लिया टी नोट से टी वन। अब क्या है, इसको मैंने एक्शन निकालना, एक्शन पढ़ा था ना आपको, एक्शन बोला था मैंने, या वहाँ पे बोला था हैमिल्टन सेंस बोला था बेटा, ये दो शब्द याद यूज किया था मैंने, तो वहाँ ये था हमारा। इसमें अगर डेल लगा दे, डेल W is equal to zero action होता था। इसको हमें किसके इक्वल प्रूव करना है, जीरो के इक्वल प्रूव करना है, यही हमारा मोटो है और यही हमें प्रूव करना है यहाँ पे। तो ये आ गया, इसमें हमें डेल लगा देते हैं। डेल डब्ल्यू क्या प्रूव करना है हमें, किसके इक्वल प्रूव करना है, जीरो के इक्वल प्रूव करना है बेटा। ये अभी हमारा मोटो है और यही हमारा आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का। तो इतना लिख लिया हमने। अब इसका क्या करेंगे, इसका देखो, इसको सोल्व करते हैं आगे। तो ये हो गया बेटा डेल। डेल का मतलब क्या होता है यार, सिंपल सी बात है। सबसे पहले पता ही 90% लोगों को पता होगा, क्योंकि मेरे स्टूडेंट्स काफ़ी स्मार्ट हैं, जो पढ़ते हुए आ रहे हैं उनको पता ही है कि डेल का मतलब डिफ्रेंशिएशन होता है। यहाँ पे क्या होता है, डिफ्रेंशिएशन होता है हमारा। जो नए बच्चे आए होंगे उनको समझ में नहीं आ रहा होगा, थोड़ा टाइम लगेगा। तो डिफ्रेंशिएशन होता है यहाँ पे डेल का मतलब। अब डिफ्रेंशिएशन होता है, करो डिफ्रेंशिएशन। देखो डेल का डिफरेंस सबसे पहले एल का करना है हमें, पहले फंक्शन का करना है, फिर उसके अंदर वाले का करना है। Curly L star upon curly T, फिर डेल टी, टी का करेंगे तो डेल टी, फिर curly L star upon Q I कर दिया, फिर क्यू आई का डेल, फिर curly L star upon P I, फिर पी आई का करेंगे। सिमिलरली क्यू आई में और पी आई में मैंने यहाँ पे कर दिया। अभी टी क्या है बेटा हमारा, फिक्स है, तो डेल टी की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो ये पूरा क्या हो जाएगा बेटा, जीरो। तो क्या बचेगी, ओनली ये इक्वेशन बच जाएगी हमारे पास, ओनली ये इक्वेशन बचेगी हमारी। अब इसकी इक्वेशन थ्री जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले सोल्व कराई थी, दिखा देता हूँ आपको। ये वैल्यू जो इक्वेशन नंबर थ्री में जो ये वैल्यू यूज किए थे, इनको थोड़ा साफ करके अच्छी तरह देखो आप लोग। ये जो इक्वेशन नंबर थ्री थी, इसकी जो सारी वैल्यू यहाँ पे यूज कर लेंगे। चलो चलते हैं, यूज करते हैं। ये सारी वैल्यू मैंने बेटा यहाँ पे लिख दिया है आपके सामने, ये लिख दिया। अब देखो धीरे धीरे पुट करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है हमें। Curly L star upon curly Q I, curly L star upon curly Q I, क्या वैल्यू है, minus curly H upon curly Q I. इसकी जगह देखो, इसकी जगह ये पे मैंने ये वैल्यू पुट कर दी है, क्यू आई को मैंने एज इट इज लिख दिया है। अगले देखो curly L star upon P I, curly L star upon P I, ये रहा बेटा, इसकी वैल्यू क्या है, ये वैल्यू है, पुट कर दो यहाँ पे, ये पुट कर दिया बेटा, इसकी जगह P I as it is लिख दिया यहाँ पे। Curly L star upon curly Q I dot की वैल्यू क्या है बेटा, पी आई, पी आई लिख दिया बेटा, ये एज इट इज लिख दिया यहाँ पे। Curly L star upon curly P I का डॉट, पी आई का डॉट क्या होती है, जीरो, तो ये जीरो हो गया, ये हो गया हमारा डी टी। तो वैल्यू क्या बची, ओनली ये। ठीक है बेटा, अगले पेज पे लिख लेते हैं इसको, लिख दिया मैंने अगले पेज पे बेटा। अब क्यू आई की, क्यू आई डॉट की वैल्यू मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ाई थी ना इक्वेशन नंबर वन में बेटा, चलो दिखा देता हूँ, हर चीज़ दिखा के करेंगे आपसे। क्यू आई डॉट की वैल्यू मैंने पढ़ाई थी आपको, curly H upon curly P I, ये पुट कर देते हैं उसकी जगह यहाँ पे, ये कर दिया वैल्यू पुट, ठीक है बेटा, यहाँ पे, ठीक है। जब ये पुट किया तो दोनों सेम वैल्यू आ गई, तो ये वैल्यू भी क्या हो गई, जीरो। अब क्या बच गया, ये वैल्यू और ये वैल्यू, ठीक है, ये लिख दिया और ये लिख दिया, ठीक है, लिख लिया बेटा। अब इसको हमें सोल्व करना है, समेशन दोनों पे अलग अलग लगा लिया, इंटीग्रेशन का साइन दोनों पे अलग अलग लगा लिया। अब सबको पता है जब भी डॉट आ जाए, कर ली क्या हुआ डॉट, उसका हमें integration by part method solve करना ही करना है। तो इसको तो हम एज इट इज लिख देंगे बेटा, इसको बाई पार्ट मेथड से कंटिन्यूस सोल्व करते आते हैं, इसको यू मान लो और इसको वी मान लो, तो इसको टर्म को एज इट इज लिख दिया, समेशन का साइन बाहर, u as it is, P I as it is लिख लिया। क्यू आई का डॉट का, डॉट का बेटा डॉट हट जाएगा, डिफरेंशिएशन तो डिफरेंशिएशन हट जाएगा, तो डेल क्या हुआ ये आ जाएगा हमारा, लिमिट क्या है टी नोट से टी वन, माइनस का साइन, इंटीग्रेशन फिर दोबारा से, फिर डिफरेंशिएशन ऑफ यू, इसका differentiation d by d t P I कर दिया, फिर अगेन से इंटीग्रेशन ऑफ इसका किया तो क्या हुआ डॉट ये आ गया बेटा। अब ये क्या है बेटा, ये वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, क्योंकि इसकी इनिशियल और फाइनल पोजीशन क्या है सेम है, तो ये वैल्यू किसके इक्वल हो जाएगी बेटा हमारी जीरो के इक्वल हो जाएगी। तो यहाँ पे क्या बचेगा, ओनली ये वैल्यू बचेगी। चलो आगे लिख देते हैं, तो यहाँ पे ये पहली वाली वैल्यू एज इट इज, ये दूसरे वाली थी, और हमारा by equation first P I dot किसके इक्वल था, माइनस कर ली एच अपॉन कर ली क्या हुआ, तो इसकी जगह ये वैल्यू हमने पुट कर दिया यहाँ पे, कर ली एच अपॉन कर ली क्या हुआ। अब यहाँ माइनस का था, देखो ये माइनस का साइन है, माइनस माइनस क्या हो जाएगा बेटा, ये माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा प्लस, तो ये एक नेग ये किसका है नेगेटिव का है, यहाँ पर ये किसका है पॉजिटिव का, तो दोनों टर्म सेम है, तो ये क्या हो जाएगा बेटा कैंसिल आउट, तो हमारा ये किसके इक्वल आ गया जीरो के इक्वल आ गया, और हमें ये जीरो के ही इक्वल ही तो प्रूव करना था बेटा, क्या है हमें ये जीरो के इक्वल ही तो प्रूव करना था, यही तो हमारा मोटो था बेटा, यही हमारा क्या है आंसर है बेटा। इतना आसान और इतनी इजी वे में और कोई नहीं पढ़ा सकता, ठीक है बेटा। तो ये था आज का लेक्चर हमारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हाँ मैं फिर बता देता हूँ, मात्र आर एस हंड्रेड रुपीज़ में नोट्स अवेलेबल है टेलीग्राम चैनल पे, आप जाके ले सकते हो, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है आपको वहाँ पे, ठीक है। एंजॉय करते रहिए, हर यूनिवर्सिटी ऑल यूनिवर्सिटी का अपना सिलेबस सेंड करते जाइए और ये नोट्स लेते जाइए, बहुत ईजी वे में सब नोट्स अवेलेबल है हमारे पास, जितने मैक्सिमम है, नहीं भी है वो धीरे धीरे हम अपलोड करते हुए जा रहे हैं। इतना सस्ता और विद वीडियो लेक्चर, प्लस में वीडियो लेक्चर भी आपको हम प्रोवाइड करा रहे हैं, जो मैं यूट्यूब पे पढ़ा रहा हूँ फ्री, वही मैं वहाँ पे देता हूँ, ठीक है। तो एंजॉय करते रहिए, मज़े करते रहिए, थैंक यू.